हेलो सबको गुड मॉर्निंग सुबह की बहुत बहुत गुड मॉर्निंग सबको। एंड uh, अब मेरी वीडियो स्टार्ट हो रही है as a mother of two daughters as a mama of two daughters तो आज मैं शुरुआत कर रही हूँ अपना ये मेथी का आटा निकाला है, भिंडी निकाली है। तो मैं बनाऊँगी भिंडी और चाय तो फिर बनती है सबसे पहले। चाय के बिना तो शुरुआत हो ही नहीं सकती। तो ये मेरी आदत है कि मैं कोई भी बर्तन निकालती हूँ तो पानी से एक बार धो लेती हूँ। और अब मैं बस चाय का पानी ले रही हूँ कप में मेज़रमेंट से ताकि चाय ना ज़्यादा बने और ना कम बने। और अब मैंने ये गैस ऑन कर दी है, भिंडी निकाल ली है और ये साथ में कढ़ाई भी निकाली है। कढ़ाई एक बार देखो आपने पानी से मैंने धो लिया है। अब मैंने गैस ऑन कर दी है पानी से निकाल के कढ़ाई को। और अब मैं निकालने वाली हूँ यहाँ पे चमचा। सेवन फाइव हो चुके हैं, चाय चढ़ चुकी है। बस चाय चढ़ाते ही ऐसा लगता है कि फटाफट बस पी लो, कब बनेगी चाय। कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ मस्टर्ड ऑयल। मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ करती हूँ ज़्यादातर सब्जियों में, स्पेशली ड्राई सब्जियों में। तो जैसा कि भिंडी हमारी सूखी बनने वाली है तो मस्टर्ड ऑयल डाला है, सरसों का तेल ऑलमोस्ट चार पाँच स्पून जितना अंदाजे से, और एमएल में बोलो तो थर्टी एमएल जितना। और अब मैं जा डालूँगी सबसे पहले तेल गर्म होने के बाद जीरा। यहाँ पे साथ साथ चाय भी बन रही है मेरी। सबसे पहले मैंने डाला जीरा और हल्दी, थोड़ी सी हल्दी और डाली है ताकि कलर अच्छा है भिंडी का। और इसको थोड़ा चला दिया मैंने। अब अब मैं डालूँगी इसमें भिंडी। अब भिंडी को थोड़ा स्टर करेंगे, थोड़ा सा चलाएंगे ताकि भिंडी में सारा हल्दी और नमक सब ऑयल वगैरह सब अच्छे से मिक्सअप हो जाए, ताकि टेस्ट थोड़ा और अच्छा आए। अब हम इसको चला के, और मैंने गैस थोड़ा बीच में बंद कर दिया था क्योंकि कई बार क्या होता है जीरा जल जाता है तो सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा नहीं आता। अब मैंने फिर से गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है और मैंने कवर निकाला है। इसको कवर करने के लिए ढक देंगे ताकि स्टीम में जल्दी कुक हो जाए। हाय सबको। अब चाय मेरी उबल चुकी है। अब मैं एक चमचा जितना इसमें दूध डालूंगी, फिर चेक करूंगी कि कलर ठीक लग रहा है या नहीं। अगर डार्क लगेगा तो थोड़ा और डालूंगी। तो चाय का कलर मुझे ऑलमोस्ट अच्छा लग रहा है, थोड़ा सा कम लगा तो मैंने थोड़ा और डाल दिया। अब एक बार चलाऊंगी और अब मुझे कलर बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। इसको ढक दूँ, ढक के अब मैं फ्रिज में रख दूँगी दूध वापस ताकि ख़राब ना हो जाए। अब बस अब मैं चेक करूँगी भिंडी कहाँ तक पहुँची, क्योंकि सुबह के टाइम थोड़ा सा रहता ही है। और बस मुझे वेट हो रहा है कि बस जल्दी से चाय बने और मैं चाय के सिप सिप लूँ। थोड़ा गला भी मेरा ऐसे है तो थोड़ा मन करता है फटाफट से सुबह सुबह कुछ गर्म पीने का। पानी मुझे गर्म ज़्यादा अच्छा नहीं लगता तो मैं सीधा चाय पीती हूँ। और यहाँ पे भिंडी एक बार और चला लेंगे ताकि मसाला थोड़ा अच्छा हो जाए मिक्सअप। यहाँ पे मेथी का आटा मैंने निकाल दिया है, चाय डालूँगी और बस अब चाय मेरी डल चुकी है। अब देखते हैं फटाफट से चाय जल्दी से पीऊँगी कैसी बनी है।
बहुत मज़ा आने वाला है चाय पी के तो। सुबह सुबह की चाय तो बस चाहिए ही होती है उठते ही। अब मैं चाय पीऊँगी, गर्म है बट मुझे वेट नहीं हो रहा है, ऐसा लग रहा है बस कब चाय जाए। वाह चाय बहुत टेस्टी बनी है। यहाँ पे मैंने आटा निकाल लिया है क्योंकि भिंडी के साथ जो डिया है, मेरी बड़ी डॉटर का नाम डिया है तो वो भिंडी के साथ रोटी खाना पसंद करती है तो उसके लिए मैं फ्रेश आटा बनाऊँगी, डो तैयार करूँगी। और यहाँ पे बन चुका है मेथी का पराठा। और मेलो देखो कैसे बैठ के मुझे देख रहा था <laughs> कि मम्मा क्या कर रही है। और यहाँ पे दो रोटी मैंने डिया के लिए बनाई है, एक नाश्ते के लिए और एक टिफ़िन के लिए। और सेम माही के लिए दो पराठे बनाए हैं, एक लंच के लिए और एक नाश्ते के लिए। और भिंडी एक बार और चला दूँगी मैं। तो ऑलमोस्ट बस हमारी भिंडी बनने ही वाली है। और जैसे ही मुझे लगता है कि भिंडी बनने वाली है तो अब मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है, दो चम्मच हरा धनिए का पाउडर डाला है, कोरिएंडर पाउडर, थोड़ी सी मैं हींग और डालूँगी ताकि थोड़ा टेस्ट अच्छा है भिंडी में। और साथ में मैं डालती हूँ, ये है मेरा अमचूर पाउडर, ड्राई मैंगो पाउडर, वो भी मैं दो चम्मच जितना डालूँगी ताकि थोड़ा खट्टापन आए। और नमक आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि पहले मैंने नमक नहीं डाला था, नमक मैं अब डाल रही हूँ बिकॉज़ नमक डालने से क्या होता है, जो हमारे भिंडी के अंदर जो एक जेल जैसा होता है ना, वो ज़्यादा ऐसे बन जाती है, वो चिपचिपी, वो अच्छी नहीं लगती। तो नमक हमेशा आप लोग लास्ट में डालें ताकि भिंडी आपस में चिपके ना, अलग अलग रहे खिली खिली। यहाँ पे मेथी का पराठा भी बन चुका है और डिया के लिए मैंने प्लेटिंग कर रही हूँ अब रोटी के साथ। भिंडी डालूँगी और डिया को क्या भिंडी ज़्यादा अच्छी लगती है तो मैं थोड़ी ज़्यादा डालूँगी ताकि थोड़ा अच्छे से खाए। बहुत टाइम बाद भिंडी बनी है, बीच में भिंडी अच्छी नहीं आ रही थी तो मैं नहीं ला रही थी। अब मैं ये प्लेट लेके जा रही हूँ डिया मैडम के पास कि उसको आवाज़ लगा रही हूँ कि डिया आ जाओ। और ये दो मेथी के पराठे माही के लिए, एक वो नाश्ते में खाएगी और जैसा कि मैंने बोला एक वो लंच में लेके जाएगी। इन द मीन टाइम मेरी चाय हो चुकी थी ठंडी, थोड़ी बहुत ही पी थी और अब मैं माइक्रोवेव कर रही हूँ ताकि अब मैं चाय का लुत्फ़ अच्छे से उठा सकूँ क्योंकि सारा मेरे काम हो चुके हैं, नाश्ते का, लंच का। चाय मेरी गर्म हो गई है और अब मैं चाय पीऊँगी अपना बैठ के आराम से। ये मेरी चाय, चाय का कलर कैसा लगा आप लोग? किचन की लाइट्स कर दी है मैंने ऑफ, बच्चे कर रहे हैं नाश्ता, मैं लेके जा रही हूँ चाय विक्रम के पास, हस्बैंड के पास अपने, वहाँ बैठ के मैं चाय पीऊँगी। और ये देखो माही कैसे पिज़्ज़ा कटर से पराठा काट रही है। इसको ना पिज़्ज़ा कटर से पराठा कट करना बहुत अच्छा लगता है, इसको इजी हो जा हो जाता है खाने में। ये बोलती है मम्मा बहुत ईजी लगता है मुझे खाने में, और स्कूल में भी बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे अब मैं बस लंच, बच्चों का लंच पैक कर रही हूँ। डिया के लिए रोटी और ये भिंडी पैक हो चुकी है लंच के लिए, टिफ़िन के लिए। टिफ़िन बॉक्स हो गया है रेडी। और ये है डिया का लंच बॉक्स। अब मैं माही का पैक कर रही हूँ लंच बॉक्स, मेथी का पराठा अच्छे से फोल्ड कर दिया है। और ये जो इस टाइप के लंच बॉक्स होते हैं ना, इसमें पता नहीं औरों को कैसा लगता है, मुझे बड़ा मज़ा आता है इन लंच बॉक्स में ना खाना पैक करने में। एक में मैंने डाला नींबू का अचार घर का बना हुआ और थोड़ा सा मिल्क केक और दो हाजमोला जो कि माही को बहुत पसंद है। टिफ़िन हो चुका है पैक। अब बच्चे जा रहे हैं स्कूल।
बाय।
बाय।